अस्सलाम वालेकुम। तो चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और आज के इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन आंसर करेंगे आप लोग के चैप्टर नंबर 16 का, जो कि एक इंटरव्यू है, ठीक है। और इंटरव्यू किससे लिया जा रहा है? तो rajendra singh bedi से लिया जा रहा है और इसीलिए इस चैप्टर का नाम क्या रख दिया गया है? bediseinterview, यानी कि बेदी से इस चैप्टर में क्या लिया गया है? इंटरव्यू लिया गया है। और इंटरव्यू लेने वाले दो लोग हैं, एक Ismat Chugtai है और एक fayyaz rifat साहब है। ये दोनों लोग बेदी से इंटरव्यू ले रहे हैं, ठीक है। और हालांकि इस चैप्टर को मैं ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, इसी चैनल के प्लेलिस्ट में है, उर्दू दरख़शा 10 के नाम से प्लेलिस्ट से आप लोग जाकर देखेंगे। चैप्टर नंबर 16 जो है वो मेरे द्वारा ही पढ़ाया गया है, तो आप लोग वहाँ से जाकर इस चैप्टर को पढ़ सकते हैं। हर एक चीज़ इस चैप्टर में आप लोगों को वहाँ पर पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। इस वीडियो में सिर्फ क्वेश्चन आंसर होगा, जितना भी क्वेश्चन आप लोगों के बुक में दिया गया है इस चैप्टर से रिलेटेड, उन सभी क्वेश्चन आंसर को हम इस वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो चलिए ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए
हाँ, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए, आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर तरीन सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से। सबसे पहला सवाल है, इंटरव्यू लेने वाले का नाम क्या है, ठीक है। कौन इंटरव्यू ले रहा है? rajendra singh bedi से, ठीक है। तो जवाब देखिए, इंटरव्यू लेने वाले का नाम Ismat Chugtai है, ठीक है। और हालांकि सिर्फ Ismat Chugtai ही नहीं है जो कि इंटरव्यू ले रही हैं, Ismat Chugtai के साथ साथ fayyaz rifat भी हैं जो कि दोनों जन मिलकर बेदी से इंटरव्यू ले रहे हैं। तो ज़रूर नहीं है कि सिर्फ आप लोग Ismat Chugtai लिखेंगे, Ismat Chugtai के साथ साथ fayyaz rifat भी लिख सकते हैं, क्योंकि दोनों लोग मिलकर बेदी से इंटरव्यू ले रहे हैं लोग, ठीक है। चलिए दूसरा सवाल है, किसका इंटरव्यू लिया गया है? तो इंटरव्यू तो rajendra singh bedi से लिया गया है, तो ये हो गया आप लोगों का जवाब, ठीक है। देखिए तीसरा सवाल है, rajendra singh bedi किस शहर में पैदा हुए थे, ठीक है। तो rajendra singh bedi जो है उनकी पैदाइश लाहौर में हुई थी। rajendra singh bedi की पैदाइश कहाँ हुई थी? लाहौर में। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। सवाल नंबर 4 देखिए, बेदी के पहले अफसाने का नाम क्या है, ठीक है, यानी rajendra singh bedi के पहले कहानी का नाम क्या है? तो वो है महारानी का तोहफ़ा, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। सवाल नंबर 5, बेदी की मौत कब हुई थी? तो बेदी का इंतकाल हुआ था 1984 ईस्वी को, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का जवाब। चलिए आगे बढ़िए। अब देखिए आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है मुख्तसर सवालात से, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्न से, जिसमें आप लोगों को 4-5 सेंटेंस में आंसर लिखना होता है, ठीक है। तो जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि बेदी अपने अफसानों का मवाद किस तबके से लेते हैं, यानी कि जो rajendra singh bedi हैं वो अपने कहानी का जो कॉन्टेंट होता है वो किस क्लास से लेते हैं, किस क्लास के लोगों से लेते हैं। यानी कि rajendra singh bedi जब अपने कहानी को, अफसाने को लिखा करते हैं तो उस कहानी में किस क्लास के लोगों को जिक्र करते हैं, ठीक है, किसका, किस क्लास के लोगों का वो कॉन्टेंट डालते हैं अपनी कहानी में, ठीक है। तो चलिए इसका जवाब देखते हैं। जवाब आप लोग देखेंगे तो आंसर मतलब समझ में आ जाएगा कि क्वेश्चन क्या पूछ रहा है, ठीक है। बेदी का ख़ानदानी ताल्लुक दरमियानी तबके के ख़ानदान से था, लिहाजा उन्होंने अपने घराने और समाज के आसपास के माहौल में जो कुछ देखा और मुशाहिदा किया उसी तजर्बात और मवाद को अपने अफसाने में पेश कर दिया। इसलिए कहा जा सकता है कि बेदी ने अपने अफसानों का मवाद समाज के मिडिल क्लास तबके से हासिल किया, हासिल किया और उस तबके के मसाइल को उन्हें बहुत करीब से देखने का मौका मिला, इसलिए इस माहौल से मुतासर भी हुए और इसी तजर्बे को मवाद की शक्ल में अपने अफसानों में पेश कर दिया। ठीक है, तो जो rajendra singh bedi का कहानी होता है वो अक्सर मिडिल क्लास के लोगों का ही होता है। अक्सर आप लोगों को बेदी का जो कहानी यानी कि अफसाना देखने को मिलेगा उसमें ज़्यादातर वो मिडिल क्लास के लोगों का ही जिक्र किए हैं, क्योंकि जो उनका ख़ानदान था वो मिडिल क्लास से ही बिलोंग करता था। वो जो उनका घराना था और समाज के आसपास का जो माहौल था, उन्होंने अपने माहौल को देखा और उसी माहौल को अपने अफसानों में पेश कर दिया। ठीक है, तो ये है हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए आगे बढ़िए। सवाल नंबर दो है कि बेदी ने किन किन दफातर में काम किए, मतलब कहाँ कहाँ जॉब किए rajendra singh bedi, ये आप लोगों को बताना है। तो चलिए इसका जवाब यहाँ से स्टार्ट है। rajendra singh bedi ने शुरू में पोस्ट ऑफिस की मुलाजमत की, यानी कि वो शुरुआत में सबसे पहला जॉब कौन किए, पोस्ट ऑफिस में जॉब किए। ठीक है, फिर कुछ दिनों काम करने के बाद ऑल इंडिया रेडियो से वाबस्ता हो गए। फिर उनको ऑल इंडिया रेडियो में क्या मिल जॉब मिल गया। पोस्ट ऑफिस की मुलाजमत से इस्तीफ़ा देने के बाद जब वो पोस्ट ऑफिस से मुलाजमत, पोस्ट ऑफिस में जो जॉब कर रहे थे उससे इस्तीफ़ा दे दिए तो वो ऑल इंडिया रेडियो में मुस्तकिल हो गए, मतलब ऑल इंडिया रेडियो में जाकर काम करने लगे, जॉब करने लगे। ठीक है, और मुलाजमत में तरक्की करते हुए रेडियो स्टेशन के आला अहदा डायरेक्टर के अहदे पर फायज़ हो गए। ठीक है, रेडियो स्टेशन में, में जब वो जॉब करते थे ऑल इंडिया में, all India all India radio station में जब rajendra singh bedi काम करने लगे तो उस जॉब में तरक्की करके वो उस रेडियो स्टेशन के क्या बन गए, आला अहदा डायरेक्टर के अहदे पर वो फाइज हो गए और उसी अहदे से मुलाजमत से रिटायर हो गए। और वो उनका लास्ट जॉब था जो कि रेडियो स्टेशन में, radio all India radio station में उन्होंने काम किया था। ठीक है, तो अब देखिए तीसरा सवाल है, Ismat Chugtai, इस्मत आपा की शख्सियत पर पांच जुमले लिखिए। यहाँ पर आप लोगों को Ismat Chugtai के उनकी शख्सियत, उनके व्यक्तित्व के बारे में पांच सेंटेंस में लिखना है। ठीक है, तो चलिए जवाब देखिए। उर्दू अफसाने की दुनिया में इस्मत आपा की शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं। Ismat Chugtai आपा का पूरा नाम Ismat Chugtai था। ठीक है, इस्मत आपा का पूरा नाम क्या था, Ismat Chugtai था। वह उर्दू के मशहूर अफसाने निगारों में शुमार की जाती हैं। ठीक है, Ismat Chugtai जो है वो एक खातून है, औरत है। और उर्दू के मशहूर मज़ाह निगार अदीब अज़ीम बेग चुगताई इस्मत आपा के बड़े भाई थे। ठीक है, अज़ीम अदीब अज़ीम बेग क्या थे, Ismat Chugtai के बड़े भाई थे। इस्मत आपा की नसर तख्लीक़ात, नावल और अफसाने उर्दू अदब के नसर सरमाया में इज़ाफ़ा के बायस हुए। यही वजह है कि उर्दू के नसरी अदब में ख़ुसूसन नावल और अफसानों में Ismat Chugtai को एक मुनफ़रिद मकाम हासिल है। ठीक है, तो ये हो गया आप लोगों का Ismat Chugtai के बारे में। अब देखिए सवाल नंबर चार है कि बेदी और कृष्ण चंद्र में पहली मुलाकात कब हुई थी। ठीक है, rajendra singh bedi और कृष्ण चंद्र में पहली मुलाकात कब हुई थी? तो कृष्ण चंद्र और बेदी की पहली मुलाकात नहायत ड्रामाई अंदाज में हुई थी। इसकी इब्तदाई शकल यह है कि rajendra singh bedi ने जब कृष्ण चंद्र को अफसाने का मुताला किया तो उनके अफसानों से काफ़ी मुतासर हुए और उस इस कदर मुतासर हुए कि उनके सामने से जब कोई फ़नकार गुजरता तो बेदी उससे पहला सवाल यही करता है करते हैं कि क्या आप कृष्ण चंद्र हैं। इसी दौरान बेदी एक दिन इत्तफाक से पंजाब पब्लिक लाइब्रेरी गए तो पता चला कि वहाँ से एक कैरियर रिसाला शाये होता है जिसके जो मुदीर कृष्ण चंद्र हैं। ठीक है, इत्तफाक से कृष्ण चंद्र की rajendra singh bedi पर पड़ी ठीक है। और उन्होंने बेदी से सवाल कर दिया कि क्या तुम बेदी हो, फिर क्या था, दोनों एक दूसरे से के साथ गले मिल गए, ठीक है। और ये चैप्टर है मैं आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ ऑलरेडी, और जब इस चैप्टर को आप लोग पढ़ेंगे ना तो आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा। तो इसी चैनल के प्लेलिस्ट में उर्दू दरख़शा 10 के नाम से प्लेलिस्ट आप लोग जाकर इस चैप्टर को पढ़ सकते हैं, पढ़ सकते हैं, क्योंकि जब आप लोग इस चैप्टर को पढ़ेंगे ना तो आप लोग को ये समझने में आसानी होगी, ठीक है। और ये आप लोगों को सारी चीज़ जो मैं क्वेश्चन आंसर करा रही हूँ ये सारी चीज़ आप लोगों को समझ में आएगी, ठीक है। तो चलिए अब यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट होता है तवील सवालात, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, जिसमें आप लोगों को लंबा चौड़ा आंसर लिखना होता है। तो इसमें जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि Ismat Chugtai के बारे में 10 जुमले लिखिए। देखिए यहाँ पर आप लोगों को ये तवील सवालात है ना, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, तो इसमें आप लोगों को Ismat Chugtai के बारे में 10 सेंटेंस में लिखना है, ठीक है, Ismat Chugtai के बारे में बताना है। तो चलिए जवाब देखिए, उर्दू अफसाने की तारीख में Ismat Chugtai की शख्सियत मोहताज तारुफ नहीं है। क्या पढ़ाएगा ये? Ismat Chugtai पढ़ाएगा। अब गलती से प्रोनाउंसिएशन में मिस्टेक हो जा रहा है, उसमत कभी आ, मेरे ज़ुबान से निकल जा रहा है, तो आप लोग समझिएगा कि Ismat Chugtai पढ़ाएगा, ठीक है। अब थोड़ी सी गलती होती है मेरी प्रोनाउंसिएशन में तो आप लोगों का मतलब कुछ लोग हैं जो कमेंट करने लगते हैं कि ये इस तरह नहीं पढ़ाएगा, उस तरह नहीं पढ़ाएगा, वो ज़ुबानी है ना, फिसल जाता है, ठीक है, हर इंसान का ज़ुबान फिसलता है, ठीक है। तो चलिए आगे देखिए, एक ख़ातून अफसाना निगार की हैसियत से उन्होंने अपनी एक मुनफ़र्द व शनाख्त बनाई है। Ismat Chugtai की नसरी तख्लीक़ात में कई अफसानों कई अफसानवी मजमू और कई नावल हैं। उनकी ताल्लुक़ फ़िक्री एतबार से शुरू से ही तरक्की पसंद तहरीक से रहा। इस तहरीक का बुनियादी मकसद ज़िंदगी और अदब के बराह रास्त रिश्ते पर ज़ोर देना था, ठीक है, और यह कि अदब ख़ारजी हालात की अपज है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें लंबा चौड़ा Ismat Chugtai के बारे में इतना लंबा चौड़ा लिखा गया है, ठीक है। आप इसको काट छाट कर छोटा भी कर सकते हैं, ठीक है। देखिए यहाँ पर बता भी दिया गया है कि Ismat Chugtai की पैदाइश जो है उन बदायूं में 1910 ईस्वी में हुई, ठीक है। और मिर्ज़ा कसीम बेग चुगताई उनके वालिद थे, यानी कि उनके पिताजी थे, और उनके वालिदा का नाम नुसरत ख़ायम था, ठीक है। तो ये लंबा चौड़ा जो है ना Ismat Chugtai के बारे में ही दिया गया है। चलिए अब दूसरा सवाल देखते हैं, बेदी की अफसाना निगार की खसूसियत पर चंद जुमले लिखिए। अब यहाँ पर आप लोग को जो है ना rajendra singh bedi, उनकी अफसाना निगारी मतलब वो किस तरह की कहानी, उनकी कहानी लिखने का क्या फीचर्स है, क्या विशेषता है, यह आप लोग को बताना है, ठीक है। तो यहाँ से स्टार्ट होता है जवाब। देखिए, उर्दू अफसाने की रिवायतों में बेदी एक मुनफ़र्द व शख्सियत के हामिल है। उनका शुमार 20वीं सदी के चंद मुमताज़ अफसाना निगारों में होता है। वह अपने किरदार की नवाजी में मुकम्मल दस्तगाह रखते हैं। इसी वजह से उस वजह इस उसकी वजह यह है कि वह इंसानी नफ्सियात को पहचानने में माहिर थे। बेदी ने ज़िंदगी और समाज के छोटे छोटे मामूली वाक़ात से अपने अफसानों के मौज़ूआत मुतअय्यन किए हैं, ठीक है। और ये लंबा चौड़ा बेदी के बारे में, उनकी अफसाना निगारी के बारे में लिखा मतलब लिखा है, ठीक है, कि वो किस तरह के अफसाना निगार हैं, मतलब किस तरह वो अफसाने को लिखते हैं और उनकी अफसाने के लिखने की क्या क्या फ़ीचर्स है, क्या क्या विशेषता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर rajendra singh bedi जो है 1915 ईस्वी में लाहौर में पैदा हुए थे, ठीक है। अफसानों के फ़न के महारत उनके सबसे बड़ी खसूसियत थी। जो अफसाने लिखते थे उनके अफसाने लिखने का जो कला था वो सबसे बड़ा उनका खसूसियत था, विशेषता था। वो बहुत ही अच्छे तरीके से और इतना लंबा चौड़ा उनके अफसाने की खसूसियत यानी कि फीचर्स विशेषता के बारे में बताया गया है। तो आप लोग इस क्वेश्चन जो ये आंसर लिखा गया है ना इतना लंबा चौड़ा, इसको काट छाट कर छोटा भी कर कर लिख सकते हैं और नहीं तो आप लोग इतना लंबा लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए तीसरा सवाल देखिए, बिहार के ऐद हाजिर के चंद मुमताज़ अफसाना निगारों के नाम लिखिए। बिहार के कुछ चंद मुमताज़ यानी कि फेमस अफसाना निगार, कहानी लिखने वालों के नाम लिखना है उर्दू में, ठीक है, जो उर्दू अफसाना निगार है, ठीक है। तो चलिए जवाब देखिए, मौजूदा दौर में सूबा बिहार में अफसाना निगार की एक तवील फ़हरिस्त है जिनमें चंद अफसाने निगारों का तज़किरा यहाँ दिलचस्पी से खाली नहीं होगा। मौजूदा दौर के अहम और बुज़ुर्ग अफसाना निगारों में एक नाम शफ़ी जावेद का है, ठीक है। देखिए अब यहाँ पर आप लोगों को कुछ अफसाना यानी कि कहानी लिखने वालों का नाम मतलब आप लोगों को दिखाई देगा और उनके बारे में खूबी उनकी बताई जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर सबसे पहला नाम किसका आता है, शफ़ी जावेद, जो कि ये खुद अफसाना निगार हैं, ठीक है, जिनके अफसानों से उसरी शऊर आगाही का बखूबी पता चलता है। शफ़ी जावेद ने अपने अफसानों में मौजूदा दौर के मादी माहौल और उसके नतीजे में बदलते हुए हालात पर जिस तरह फ़नकारी और पुख्तगी के साथ रोशनी डाली है वह उन्हें वह उन्हीं का हिस्सा है, ठीक है। तो यहाँ पर शफ़ी जावेद के बारे में बताया गया है, जो कि ये अफसाना निगार है और ये खुद बिहार के हैं, ठीक है। शफ़ी जावेद कहाँ के हैं, एक मिनट, वो कहाँ के हैं, तो बिहार के हैं शफ़ी जावेद, ठीक है, बिहार के। क्योंकि आप लोगों को क्वेश्चन ही पूछा है कि बिहार के अफसाना निगारों के नाम लिखना है, कुछ जो फेमस अफसाना निगार है, कहानी लिखने वाले, उनका नाम लिखना है। तो सबसे पहला नाम आता है शफ़ी जावेद का, ठीक है। और इस तरह बहुत सारे अफसाना निगारों के नाम दिया गया है यहाँ पर, ठीक है। देखिए दूसरा अफसाना निगार है अब्दुल समद, ठीक है, जो कि कामयाब अफसाने मुल्क के मातबर और मुआई रसाइल में शाई हो चुके हैं, ठीक है। तो ये लंबा चौड़ा अलग अलग अफसाने निगार यानी कि कहानी लिखने वालों के नाम है। देखिए यहाँ पर एक और अफसाना निगार की बात की जा रही है, हसीन अल हक, हसीनुल हक की, ठीक है। मौजूदा दौर में हसीनुल हक भी एक कहना मश्क अफसाना निगार है और उनके अफसाने मौजूदा समाज और उनके मसाइल की मुकम्मल तर्जुमानी करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कुछ अफसाना निगार का आप लोगों को नाम दिया है और उनके बारे में लंबा चौड़ा तारीफ़ की गई है, ठीक है। एक और अफसाना निगार के बारे में यहाँ पर बात की गई है कासिम खुर्शीद की, ठीक है। ये भी क्या है, अफसाना निगार है जो कि बिहार के हैं। बिहार के अफसाना निगारों का बारे में बताना है तो यहाँ पर वही लंबा चौड़ा दिया गया है। अब देखिए सवाल नंबर चार है कि मंदरजा ज़ैल अल्फाज की के जमा बनाकर लिखिए। यहाँ पर जो लफ्ज़ दिया गया है ना इतना, इनका क्या बनाना है, जमा बनाना है, प्लूरल बनाना है। ये सब जितने भी वर्ड है ये सिंगुलर वर्ड है, ठीक है। आप लोग को प्लूरल बनाना है यानी बहुवचन बनाना है, ठीक है। तो जवाब भी देख लेते हैं यहाँ पर। शख्स का अशखास हुआ है, अदब का आदाब, यानी कि शख्स जो है वो एक एक वचन है, सिंगुलर है, और अशखास अशखास क्या हो गया, तो ये प्लूरल हो गया, बहुवचन हो गया। अदब एक वचन, आदाब बहुवचन। सिन्फ एक वचन है यानी कि सिंगुलर है, और असनाफ क्या हो गया, प्लूरल, ठीक है। हकीकत तो हकायक, अंसुर तो अनासिर, हिस्सा तो हसस, कैफियत तो किफ़ियात, ठीक है, तख़ील तो तख़ीलात, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर। चलिए सवाल नंबर पाँच है कि ज़ेल के अल्फाज से अजदाद लिखिए। अब यहाँ पर आप लोगों को जो लफ्ज़ दिया गया है इन सभी लफ्ज़ों का क्या करना है, आ, उल्टा बताना है, विपरीतार्थक शब्द लिखना है, ठीक है।
विपरीत शब्द लिखना है। ये उर्दू ग्रामर का टॉपिक है, ठीक है, उर्दू ग्रामर का। और ऑलरेडी मैं उर्दू ग्रामर आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, यही जो मैं अभी लिख रही हूँ ना, इसी उर्दू ग्रामर के नाम से ही आप लोगों को इसी चैनल के प्लेलिस्ट में ये प्लेलिस्ट सेव है, आप लोग जाकर देखेंगे तो उर्दू ग्रामर में टोटल आप लोगों को पढ़ा चुकी हूँ, ठीक है। और याद रहे आप लोगों के एग्जाम में उर्दू ग्रामर से मतलब 25% क्वेश्चन पूछता है, ठीक है। तो आप लोगों के लिए उर्दू ग्रामर कंप्लीट करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो आप लोग इस उर्दू ग्रामर को जाकर पढ़ लीजिएगा, इसी चैनल के प्लेलिस्ट प्लेलिस्ट में मेरे द्वारा ही पढ़ाए गए हैं, ठीक है। तो चलिए इसका मतलब विपरीत शब्द देख लेते हैं। बुलंद का क्या होगा? पस्त, हकीकत का मजाज, वजूद का अदम, तल्ख का शहरी, ठीक है, ज़िंदगी का तो मौत, ज़िंदगी का उल्टा क्या होगा? मौत, खुशबख्ती का बदबख्ती, करीब का बईद, मुमकिन का नामुमकिन, शुरू का आखिर, ठीक है। उल्टा शब्द बताना था, विपरीतार्थक शब्द बताना था, मैं आप लोगों को बताई ही, ठीक है। अब देखिए सवाल नंबर छः है कि खाली जगहों को भरिए, ठीक है। यहाँ पर जो खाली डैश डैश कर कर दिया गया है, इन खाली जगहों को भरना है। और आप लोग बुक में देखेंगे तो बुक में इसका आंसर मिल ही मिल भी जाएगा, लेकिन यहाँ पर ऑलरेडी आंसर दे दिया गया है। देखिए इस्मत आपा डैश करेंगी और मैं क्या दूंगा, डैश दूंगा। तो यहाँ पर क्या भराएगा, देखिए यहाँ पर जवाब दिया गया है, इस्मत आपा डैश यानी कि डैश की जगह पर शुरू करेंगी और मैं क्या करूँगा, जवाब दूंगा, ठीक है। मैं समझता हूँ लाहौर में जब आप पोस्ट ऑफिस में काम करते थे, ठीक है। तो जो डैश डैश दिया गया है उन सभी पर आप लोगों को ये भर देना है, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का आंसर।
तो ये था आप लोगों का चैप्टर नंबर 16 का ऑल क्वेश्चन आंसर, जिसको आप लोग एक एक कर कर देख लिए और समझ भी गए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक शेयर तो बनता है, वीडियोस को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।